नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. दोस्तों, बड़ी खबर के साथ Live हुए हैं। आपसे अपील, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि बच्चों के भविष्य को लेकर बार-बार जो है फोन, फोन कॉल्स आ रहे थे और बार-बार आप जो पूछ रहे थे कि 5वीं और 8वीं की कक्षाएं ऑफलाइन, अ, परीक्षाएं जो है ऑफलाइन होंगी या ऑनलाइन होंगी या बोर्ड के द्वारा ये परीक्षाएं ली, अ, ले, ली जा सकेंगी। तो बड़ा फैसला अभी थोड़ी देर पहले ही मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर ये जानकारी दी है। इससे पहले हमने Live वीडियो में आपको दिखाया था, शिक्षा मंत्री, अ, कृष्णपाल गुर्जर का, अ, कंवरपाल गुर्जर का बयान सामने आया था कि 25 तारीख को मुख्यमंत्री के साथ बैठक करेंगे और उसके बाद जो है आगामी कार्रवाई, आगामी फैसला लिया जाएगा। लेकिन उससे पहले ही मुख्यमंत्री ने थोड़ी देर पहले ही ट्वीट कर जानकारी दी है कि 5वीं और 8वीं कक्षा का बोर्ड रद्द कर दिया गया है, यानी कि अब परीक्षाएं जो हैं बोर्ड के तहत नहीं होगी। स्कूलों के ऊपर जो है फैसला जो है टाल दिया है, लेकिन बोर्ड की जो बात चल रही थी 5वीं और 8वीं कक्षा की बोर्ड के जो है पेपर लिए जाएंगे, परीक्षाएं लिए जाएंगे, लेकिन अब वो फैसला जो है रद्द कर दिया गया है। अभी मुख्यमंत्री का बयान, अ, जो विजुअल बयान है, अभी थोड़ी देर बाद जो है आएगा, वो वीडियो उनकी वो वीडियो भी हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन ट्वीट आपको दिखा दें। अ, ये ट-, ट्वीट अभी आया है डीपीआरओ हरियाणा की तरफ से। मुख्यमंत्री ने जो ट्वीट किया है कि परीक्षाएं जो है 8वीं और 5वीं की बोर्ड की वो रद्द कर दी गई है। कहीं ना कहीं, अ, खुशी की लहर, अ, उन माँ-बाप के लिए भी है और छात्रों के लिए भी एक खुशी की लहर ये है, क्योंकि कोरोना काल के दौरान, अ, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे, ऑनलाइन ही पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन एकाएक ये फैसला ले लिया गया था कि अब जो, अ, 5वीं और 8वीं क्लास की, अ, कक्षाएं हैं वो बोर्ड की होंगी और उनकी जो परीक्षाएं भी वो बोर्ड के तहत ली जाएंगी। तो कहीं ना कहीं ये फैसला बच्चों के हित में आया है, क्योंकि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे और ये फैसला बच्चों के हित में है। सबसे पहले VOICE OF PANIPAT पर यह हम खबर चला रहे हैं और प-, पुष्टि के साथ ये खबर चला रहे हैं कि हरियाणा सरकार ने ये फैसला लिया है कि अब परीक्षाएं जो है बोर्ड की नहीं होगी और ये फैसला हरियाणा और सीबीएसई दोनों पर ये लागू होगा, होगा। हरियाणा सरकार ने ये फैसला जो किया है, सीबीएसई की जो परीक्षाएं हैं वो भी बोर्ड की नहीं होगी और हरियाणा बोर्ड के तहत हरियाणा के जो स्कूल हैं वो भी अब बोर्ड के तहत पेपर जो है उनके नहीं लिए जाएंगे। ये बड़ी जानकारी है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि थोड़ी देर पहले का जो बयान था कृष्णपाल, अ, कंवरपाल गुर्जर का, उन्होंने ये कहा था कि 25 तारीख को फैसला लिया जाएगा, लेकिन अब मुख्यमंत्री का ये कहना है कि अब 25 तारीख को जरूरत नहीं है बैठक लेने की या बैठक करने की जरूरत नहीं है, उससे पहले ही ये फैसला जो है मुख्यमंत्री ने ले लिया है। हरियाणा सरकार ने फैसला लिया है कि 5वीं और 8वीं की जो बोर्ड की परी-, परीक्षाएं हैं वो रद्द कर दी गई है। कहीं ना कहीं प्राइवेट स्कूल के जितने भी, अ, टीचर थे, संचालक थे, वो बार बार सरकार पर दबाव बना रहे थे कि पांचवीं और आठवीं की जो बोर्ड की परीक्षाएं हैं वो ना ली जाएं, ऑफलाइन ही ली जाएं। अब वो दबाव बनता नजर भी आ रहा है। एक साल के लिए ये परीक्षाएं जो बोर्ड की परीक्षाएं वो टाल दी है। अगले साल बोर्ड होगा नहीं होगा ये आगामी जो हरियाणा सरकार की कार्रवाई रहेगी उसमें पता चलेगा, लेकिन एक साल के लिए बोर्ड जो है रद्द कर दिया गया है। ये बड़ी अच्छी राहत जो है अभिभावकों को दी गई है, स्कूली छात्राओं को दी, दी गई है, क्योंकि उनके ऊपर बड़ा दबाव ये आ गया था कि जैसे ही स्कूल खुले उसी टाइम अनाउंस कर दिया गया था कि जो पांचवीं और आठवीं की कक्षाएं जो हैं वो बोर्ड की होंगी और परीक्षाएं जो बोर्ड की ली जाएगी। लेकिन एक अहम फैसला हरियाणा सरकार की तरफ से ये सामने आया है। उधर अभी जानकारी ये भी है कि जिन स्कूलों ने बोर्ड के लिए पैसा लिया था, छात्रों से पैसा लिया था, अब उनको पैसा जो है वापस करना पड़ेगा। ये भी एक सूचना जो है सामने आ रही है। तो आप लोगों से अपील, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। एक बार फिर से आपको दिखा दें, ये ट्वीट करके जब जो जानकारी है दी गई है और ट्वीट के माध्यम से हम आप लोगों को दिखा रहे हैं कि पांचवी और आठवीं कक्षा का बोर्ड जो है वो रद्द कर दिया गया है। ये सीबीएसई पर भी आ, आ, लागू होगा और ये फैसला जो है अभी थोड़ी देर पहले हरियाणा सरकार द्वारा लिया जाएगा। एक दूसरी और अहम खबर भी आपको दिखा दे, हालांकि हमने थोड़ी देर पहले VOICE OF PANIPAT पर Live कवरेज के दौरान बताया भी था कि अब एक अप्रैल से जो आपके पेट्रोल और डीजल के वाहन हैं, पेट्रोल पंद्रह साल और डीजल दस साल, ये जो वाहन है उनको उठाने की तैयारी हरियाणा सरकार ने वो भी कर ली है। एक बैठक में, में चर्चा हुई है इस मामले को लेकर कि अब जो है दस और पंद्रह साल के जो वाहन थे उसे उठाना जो है शुरू कर दिया गया है। एक एनजीटी के जो लगाए गए थे, एनजीटी द्वारा जो बात सामने आ रही थी कि पहले मामला ये चल रहा था कि इस पर रोक लगा दी गई है, लेकिन अब ये सीएम ने ये भी साफ कर दिया है दस और पंद्रह साल के जितने पुराने वाहन हैं उसके एक अप्रैल से उठाने की तैयारी जो है वो शुरू कर दी गई है। ऑटो चालकों को राहत दी गई, दी गई है, वो आप हमारी पहली वीडियो में आप देख सकते हैं ऑटो चालकों के लिए क्या राहत है। दो अहम और बड़ी खबरों के साथ हम लोग Live हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। नोटिफिकेशन स्कूलों के पास एक या दो दिन में पहुंच जाएगी, लेकिन अब जो आधिकारिक पुष्टि है वो डीपीआरओ हरियाणा की तरफ से, चंडीगढ़ की तरफ से जो ट्वीट करके जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने ट्वीट किया है और डीपीआरओ हरियाणा ने जितने भी पत्रकार हैं उनको ये जानकारी मुहैया करवाई है कि पांचवी और आठवीं जो कक्षाएं हैं बोर्ड की जो उनकी परीक्षा होनी थी उन्हें रद्द कर दिया गया है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और जो प्राइवेट संचालक या प्राइवेट स्कूल के जो जितने भी लोग थे, जितने भी टीचर थे, उनका काफी दबाव था हरियाणा सरकार के ऊपर, वो दबाव कहीं ना कहीं काम करता नजर आ रहा है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। नमस्कार।